नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ एट टेन। मैं हूं आपके साथ भावना नैयर। देश और दुनिया की बड़ी खबरों के साथ हम हाजिर हैं। जिन खबरों पर आज हम विस्तार से नजर डालेंगे वो है जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव, जहां आज गृह मंत्री अमित शाह जम्मू से चुनावी प्रचार को धार देते हुए नजर आएंगे। इसके साथ कोलकाता में आरजी कर में वित्तीय अनियमितताओं से घिरा आरजी कर अस्पताल मामले में पूर्व प्रिंसिपल डॉक्टर संदीप घोष पर शिकंजा अब कसा जा रहा है। ED कर रही है छापेमारी। इसके अलावा नजर होगी खेल से जुड़ी खबरों में, जहां पेरिस पैरालंपिक पर भारत का शानदार प्रदर्शन जारी और लगातार झोली में पदकों की संख्या बढ़ती जा रही है। खबरें होंगी मौसम से जुड़ी हुई भी, अंतर्राष्ट्रीय जगत की खबरों पर भी नजर डालेंगे। शुरुआत करते हैं न्यूज एट टेन की हेडलाइंस के साथ। जम्मू कश्मीर में चुनावी सरगर्मियां तेज, अमित शाह राज्य के दौरे पर पार्टी का संकल्प पत्र करेंगे जारी। पार्टी ने दूसरे चरण के लिए स्टार प्रचारकों की सूची की जारी। आरजीकर मेडिकल करप्शन मामले में ED की बड़ी कार्रवाई, पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष और उनके करीबियों के ठिकानों पर रेड। कोलकाता और उसके आसपास करीब छह जगहों पर ED की छापेमारी जारी। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल ने की बलात्कार रोधी विधेयक के साथ तकनीकी रिपोर्ट न भेजने पर मुख्यमंत्री की आलोचना, साथ ही कमियों को छिपाने के लिए लोगों को गुमराह करने को लेकर लगाई फटकार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज जल संचय जन भागीदारी पहल के शुभारंभ पर आयोजित कार्यक्रम को करेंगे संबोधित। इस पहल का लक्ष्य पूरे गुजरात में लगभग 24,800 वर्षा जल संचयन संरचनाओं का निर्माण करना। देश के कई राज्यों में भारी बारिश को लेकर चेतावनी जारी। उत्तराखंड, पूर्वी राजस्थान में ऑरेंज और गुजरात में भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट, लोगों को सतर्क रहने की दी सलाह। पेरिस पैरालंपिक में आज पैरा एथलेटिक्स और पैरा पावर लिफ्टिंग में दिखेगा भारत का दमखम। कपिल परमार ने कल पैरा जूडो में दिलाया कांस्य पदक। भारत ने अब तक 25 पदक जीते। पुर्तगाल के क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने रचा इतिहास, शीर्ष स्तर पर 900 गोल करने वाले बने विश्व के पहले फुटबॉलर। क्रोएशिया के खिलाफ नेशंस लीग में किया करियर का 900वां गोल। सुर्खियों के बाद अब खबरें विस्तार से और न्यूज एट टेन में सबसे पहले बात कर लेते हैं जम्मू कश्मीर और हरियाणा में होने वाले विधानसभा चुनावों से जुड़ी खबरों की, यानी कि जनादेश की।
जम्मू कश्मीर में चुनावी सरगर्मियाँ तेज हो गई हैं। भाजपा के वरिष्ठ नेता और गृह मंत्री अमित शाह आज से राज्य के दौरे पर रहेंगे। अमित शाह अपने दौरे की शुरुआत चुनाव अभियान के साथ करेंगे और पार्टी का संकल्प पत्र जारी करेंगे। बाद में शाम को वह पार्टी नेताओं के साथ बैठक की अध्यक्षता करेंगे और पार्टी कार्यकर्ताओं के प्रतिनिधिमंडल से भी मिलेंगे। शनिवार का कार्यक्रम बताएं आपको तो अमित शाह का एक रैली को संबोधित करने का कार्यक्रम है। गौरतलब है कि जम्मू से अमित शाह के अभियान की शुरुआत का उद्देश्य क्षेत्र के लोगों को उनके कल्याण और विकास के लिए भाजपा की प्रतिबद्धता के बारे में आश्वस्त करना है। आपको बता दें कि राज्य में तीन चरणों में विधानसभा चुनाव होंगे। पहला चरण 18 सितंबर को होगा। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह आज से जम्मू कश्मीर के दौरे पर रहेंगे। अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट करके जम्मू कश्मीर के विकास को लेकर उन्होंने बात कही है। उन्होंने अपने पोस्ट में लिखा है कि मोदी सरकार के कार्यकाल में जम्मू कश्मीर शांति और विकास के एक नए युग का गवाह बन रहा है। शैक्षिक और आर्थिक गतिविधियों में वृद्धि के साथ यह क्षेत्र आतंकवादी हॉटस्पॉट से पर्यटक हॉटस्पॉट में बदल गया है। उन्होंने लिखा है कि अपने दो दिवसीय दौरे पर जम्मू के लिए रवाना हो रहा हूं, जहां आज भाजपा का संकल्प पत्र लॉन्च करूंगा और कल कार्यकर्ता सम्मेलन में कार्यकर्ताओं के साथ बातचीत करूंगा। अमित शाह आज से जम्मू कश्मीर के दौरे पर केंद्रीय गृह मंत्री ने जम्मू कश्मीर के विकास कार्यों को लेकर बात करी है। साथ ही साथ शांति और विकास के नए युग का गवाह बन रहा है, अमित शाह ने कहा है। आपको साथ ही साथ बता दें कि बीजेपी ने जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए स्टार प्रचारकों की सूची भी जारी कर दी है। इस सूची में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय मंत्री जेपी नड्डा, अमित शाह, राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा समेत कई नेताओं के नाम शामिल हैं। वहीं बात करें अगर जम्मू कश्मीर में दूसरे चरण के मतदान की तो यहाँ 26 विधानसभा सीटों के नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी। दूसरे चरण की 26 विधानसभा सीटों पर नामांकन दाखिल करने का कल आखिरी दिन था। विधानसभा चुनाव के तीसरे चरण के लिए अधिसूचना जारी होने के साथ ही नामांकन प्रक्रिया 12 सितंबर तक चलेगी। इसके साथ साथ आपको बता दें कि 13 सितंबर को नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी और 17 सितंबर तक नाम वापस लिए जा सकेंगे। तो जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव जो है आपको बता दें कि तीन चरणों में होने वाला है, जिसमें पहले चरण का जो चुनाव है वो होगा 18 सितंबर को और आज केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह चुनावी प्रचार को धार करने देने के लिए पहुंच रहे हैं जम्मू, जहां वो चुनावी शंखनाद तो करेंगे ही, साथ ही साथ कार्यकर्ताओं से भी बात करेंगे। दो दिवसीय ये सम्मेलन है और जम्मू से हमारे संवाददाता धीरज सिंह जुड़ चुके हैं हमारे साथ ज्यादा जानकारी के साथ।
धीरज, आपसे जानना चाहेंगे कि किन मायनों में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का ये दौरा महत्वपूर्ण है और जम्मू की विधानसभा सीटों की बात करें तो पिछली बारी 2014 का प्रदर्शन बहुत ही बेहतरीन रहा था, 9 सीटों पर जीत हासिल हुई थी, जिसके बाद जो सीटों की कुल संख्या थी वो 25 हो गई थी। तो जम्मू का ये दौरा कितना महत्वपूर्ण, क्योंकि शंखनाद तो करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ कार्यकर्ताओं में जोश भरते हुए भी नजर आएंगे।
देखिए, बिल्कुल आपने सही कहा। जो केंद्रीय गृह मंत्री आज जम्मू के दौरे पे आ रहे हैं और जम्मू के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है, क्योंकि गृह मंत्री जबकि आज यहाँ पर पहुँचेंगे तो उसके बाद जो राज्य के लिए, जम्मू कश्मीर के लिए, जम्मू कश्मीर के लिए वो संकल्प पत्र की घोषणा करेंगे। और इसी के साथ जम्मू कश्मीर में एक तरीके से कहा जा सकता है कि चुनावी शंखनाद की घोषणा हो जाएगी और जो जो स्टार प्रचारक हैं, स्टार कैंपेनर हैं, उनकी भी जो आवाजाही यहाँ आज से शुरू हो जाएगी और एक तरीके से पार्टी जो चुनावी शंखनाद का आज से बिगुल करेगी। अमित शाह जबकि यहाँ पहुँचेंगे तो ऐसा कहा जा रहा है कि वो कई घोषणा पत्र में कई महत्वपूर्ण बातें कह सकते हैं, जैसे कि यहाँ के जो कश्मीरी पंडित का मसला हो, कश्मीरी पंडित के मसले के बारे में गृह मंत्री बता सकते हैं। इसके अलावा जो जो आरक्षण एससी और एसटी का जो आरक्षण का मसला है, इसके बारे में भी भारतीय जनता पार्टी अपने संकल्प पत्र में घोषणा कर सकती है। जो यहाँ का जो बकरवाल समूह है या जो यहाँ का जो वो समूह है जो पहाड़ियों में रहता है, उनके लिए भी जो घोषणाएं हैं वो गृह मंत्री की तरफ से हो सकती है। और जो सबसे महत्वपूर्ण है, ऐसे लोगों के लिए भी आज का दिन महत्वपूर्ण होगा, जबकि आज संकल्प पत्र की घोषणा होगी तो उसमें जम्मू कश्मीर में बहुत से ऐसे ही कम्युनिटी हैं जिनको कि पहली बार वोटिंग का राइट मिला है, वोटिंग का अधिकार मिला है। वो चाहे रिफ्यूजी हो या जिनको उनके बारे में कहा जा सकता है यहाँ का एक वाल्मीकि समाज हो, जिन्होंने अभी तक विधानसभा के चुनाव में वोट ही नहीं डाला है। इसके अलावा गृह मंत्री जबकि यहाँ पहुँचेंगे और अपने संकल्प पत्र की घोषणा करेंगे तो उन संकल्प पत्र में जम्मू कश्मीर के विकास का एक खाका भी यहाँ के लोगों के सामने पेश करेंगे। जैसा कि मैं आपको बताऊं कि आ, साल 2019 में अनुच्छेद 370 के निरस्त होने के बाद जिस तरीके से घाटी में और जम्मू कश्मीर के पूरे इलाके में अमन की बहाली हुई है, शांति का माहौल बना है और शांति के साथ जो विकास का जो रोड मैप भारतीय जनता पार्टी ने खींचने की कोशिश की है और जो उन्होंने खींचा है, चाहे वह स्मार्ट सिटी के जरिए हो, चाहे अगर हम स्वास्थ्य के क्षेत्र में कह सकते हैं कि हाँ यहाँ के लोगों के लिए जो मेडिकल की जो व्यवस्था, पांच मेडिकल कॉलेज खोले गए हैं, आईआईएम की व्यवस्था है, आईआईटी की व्यवस्था है, तो इन तमाम पहलुओं पे गृह मंत्री जब कि आएंगे तो वो ज़रूर चर्चा करेंगे। इसके अलावा जो यहाँ पे जिस तरीके से अमन की बहाली के बाद यहाँ श्रद्धालुओं की संख्या में इजाफा हुआ है, चाहे घाटी की हम बात कर लें कि घाटी में जिस तरीके से श्रद्धालुओं की संख्या बढ़ी है, या जम्मू कश्मीर के इलाके में जो ये जो कटरा का क्षेत्र है, माता वैष्णो देवी के मंदिर के लिए लोग जो आते हैं और जिस तरीके से जो अभी श्राइन बोर्ड के सीईओ ने बताया कि किस तरीके से यहाँ पे इजाफा हुआ है श्रद्धालुओं में।
जी जी धीरज।
तो जिस तरीके से यहाँ कनेक्टिविटी बढ़ी है, चाहे आप ट्रेन की बात कर लें, वंदे भारत की ट्रेन का कनेक्ट जो कनेक्टिविटी बढ़ी है, जो हवाई यात्रा का कनेक्टिविटी बढ़ी, हवाई यात्रा को भी विस्तार मिला है। तो जिस तरीके से अमन के बाद लोग श्रद्धालुओं की संख्या में या सैलानियों की संख्या में यहाँ इजाफा हुआ है, जिस तरीके से यहाँ के लोगों की आय बढ़ी है, रोजगार के मामले खुले हैं, तो इन तमाम बातों की चर्चा जो है वो केंद्रीय गृह मंत्री जरूर करेंगे।
जी।
इसके अलावा वो जबकि यहाँ पहुँचेंगे तो कल उनका एक कार्यकर्ताओं के साथ सम्मेलन भी है, एक एक रैली को भी वो संबोधित करेंगे। तो उस रैली में वो ज़रूर नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस और पीडीपी की नीतियों की भी चर्चा करेंगे। जैसा कि जो कांग्रेस और जो एनसी बार बार ये रिपीट कर रही है कि हम जब की सरकार में आएंगे तो हम धारा 370 को दोबारा इम्पोज करेंगे या स्टेट को हम राज्य का दर्जा देंगे, तो इन चीज़ों पे भी केंद्रीय गृह मंत्री जरूर बताएंगे, लोगों को बताएंगे कि किस तरीके से एनसी और कांग्रेस और कांग्रेस मिलकर यहाँ की जनता को गुमराह कर रही है, ऐसे मुद्दे को उठा रही है जिसको बताना संभव नहीं है। जबकि एनसी के जो फारूक अब्दुल्ला हैं वो खुद कह चुके हैं कि जो अनुच्छेद 370 या 35 है वो इतिहास की बातें हैं। तो उन सारे मसलों पर केंद्रीय गृह मंत्री जब आएंगे तो जरूर चर्चा करेंगे। और जैसा कि आपने कहा कि 10 साल के बाद जबकि यहाँ चुनाव हो रहे हैं तो यहाँ के युवाओं में, यहाँ के बुजुर्गों में खासा उत्साह है।
जी।
मैं आपको बता दूं कि 3 लाख से अधिक, लगभग 3,20,000 जो हैं वो युवा वोटर हैं जो कि पहली बार यहाँ वोट करने के लिए आए हैं, आएंगे। तो उनके दिल में भी खासा उत्साह है। जम्मू कश्मीर में 20 लाख युवा वोटर्स हैं।
जी।
तो कुल मिलाकर आज जो गृह मंत्री जो चुनावी बिगुल फूकेंगे या चुनावी शंखनाद करेंगे अपने संकल्प पत्र के जरिए।
जी धीरज, तो युवाओं में जोश है और मुख्य तौर पर मुद्दा विकास का है। और जब केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह धीरज वहां पहुंचेंगे तो युवाओं जो में जो उत्साह देखने को मिल रहा है और जिस तरीके से पर्यटन में इजाफा देखने को मिला है, इसके साथ साथ धीरज जी ट्वेंटी की मेज़बानी भी जम्मू में हुई, वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जिस तरीके की कॉन्फ्रेंस वहाँ आयोजित की गई वो भी अपने आप में एक मिसाल थी। इन सभी मुद्दों को अमित शाह कहीं ना कहीं जनता के सामने रखेंगे और इसके साथ साथ चुनावी प्रचार को धार देते हुए नजर आएंगे। आज जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के रण में उतरने वाले हैं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और चुनावी प्रचार को तेजी देते हुए नजर आएंगे। धीरज, इन तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बढ़ते आगे बात कर लेते हैं पश्चिम बंगाल की, जहां कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज के पूर्व प्रिंसिपल डॉक्टर संदीप घोष पर वित्तीय अनियमितताओं के आरोप की जांच सीबीआई कर रही है और अब इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट भी जांच में शामिल हो गए। शुक्रवार को ED ने संदीप घोष के घर सहित उनके करीबियों के यहां छह ठिकानों पर छापेमारी की है। गौरतलब है कि हाईकोर्ट ने 13 अगस्त को सीबीआई को आरजी कर रेप हत्या केस और अस्पताल में वित्तीय गड़बड़ी की जांच सौंपी थी। इस बीच 2 सितंबर को सीबीआई ने संदीप घोष को गिरफ्तार किया था।
उधर पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस ने विधानसभा द्वारा पारित अपराजिता विधेयक के साथ तकनीकी रिपोर्ट भेजने में विफल रहने पर मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की आलोचना की है। नियम अनुसार सरकार का यह कर्तव्य है कि विधेयक को मंजूरी देने पर निर्णय लेने से पहले तकनीकी रिपोर्ट जरूर भेजी जाए। ये पहली बार नहीं है कि सरकार ने तकनीकी रिपोर्ट रोकी है और विधेयकों को रोकने के लिए राजभवन को दोषी ठहराया है। राज्यपाल ने सरकार को इस तरह के महत्वपूर्ण मामलों में अपना होमवर्क करने की नसीहत भी दी है। राज्यपाल ने इसके अलावा कहा है कि बंगाल विधेयक आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और अरुणाचल प्रदेश द्वारा पारित समान विधेयकों की नकल है। ये अच्छी तरह जानते हैं कि इनमें से कुछ विधेयक भारत के राष्ट्रपति की स्वीकृति की प्रतीक्षा कर रहे हैं। ममता बनर्जी केवल बंगाल के लोगों को धोखा देने के लिए धरने की धमकी दे रही है। राज्यपाल ने पीड़ित के माता-पिता की भावनाओं की अनदेखी करते हुए ऐसे संवेदनशील मुद्दे पर इस तरह की राजनीतिक चालों पर अपनी नाराजगी व्यक्त की है। राज्यपाल ने मुख्यमंत्री को सलाह भी दी है कि ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है। सीवी आनंद बोस ने टिप्पणी की है कि यह आधी सच्चाई पर चलने वाली आधी बुद्धि की सरकार लगती है। तो राज्यपाल ने ममता बनर्जी की आलोचना की है। अपराजिता विधेयक पर उन्होंने कहा है कि ममता बनर्जी सरकार ने क्यों तकनीक रिपोर्ट नहीं भेजी। कोलकाता से हमारे संवाददाता प्रसेनजीत बख्शी जुड़ चुके हैं हमारे साथ। प्रसेनजीत, यहाँ मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि जब भी किसी भी राज्य का या फिर संसद का जब भी सत्र बुलाया जाता है तो सत्र होता है जनता के पैसे से जुड़ा हुआ। आपने सत्र बुलाया अपराजिता विधेयक को पारित करने के लिए, लेकिन साथ साथ आपने ये भी कहा कि राज्यपाल अगर इस पर साइन नहीं करेंगे तो वो राजभवन पर धरना प्रदर्शन करेंगी। इससे पहले वो तकनीकी रिपोर्ट भेजना भूल गई।
नहीं, मैंने आपने जो बताया इसमें दो बातें मेरे याद में आया कि एक है किसी जगह पे बालक बुद्धि और किसी जगह पे आधी बुद्धि। ये ये अजीब सा स्थिति है बंगाल के, ये पूरे देश की राजनीति में। और ये सही कहा महामहिम ने कि ये आधी बुद्धि उन्होंने, मैं कहूंगा कि अपना शालीनता कायम करते हुए या उनका बारे में सोचकर उन्होंने आधी बुद्धि की बात की है, लेकिन हकीकत यह है कि ये चतुर्बुद्धि का काम है। आ, काम यह है कि उनको चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी को पता है कि ये जो दो दिन का सत्र बुला के जो अपराजिता विधेयकों को पारित करा गया कराया गया, आ, इससे वो ज्यादा राजनीतिक फायदा उठा नहीं पाएंगे, क्योंकि बीजेपी भी इस विधेयक का समर्थन किए है, लेकिन ये विधायक कभी भी कानून नहीं बन सकते। इसीलिए leader of opposition Suvendu Adhikari ने विधानसभा के अंदर ही चीफ मिनिस्टर को चुनौती दिया है कि अगले डेढ़ साल आप अपने पद पे रहेंगे तो आप इसको इस विधायक का कानून बनाकर दिखाए, क्योंकि ये सबको पता है, संविधान जिसको पता है उनको पता है कि इस तरह के विधायक कानून नहीं बन सकते हैं, क्योंकि इसमें सेंट्रल की जो भारत, भारत जो न्याय संहिता है उसका जो कई सारे मुद्दे हैं वो इसमें लाया गया है। तो इस विधायक को कानून बनाने के लिए न्याय संहिता को परिवर्तन करना पड़ेगा, उसमें अमेंडमेंट लाना पड़ेगा। और दूसरी बात यह है कि अगर इस तरह से दो कानून आ जाए तो उसमें सेंट्रल की जो कानून है वो कानून लागू होता है। ये एकदम सीधी सी बात है, जो क्लास नाइन टेन में सिविक्स पढ़े हुए हैं उनको भी पता है इसके बारे में।
जी।
तो ये जो खेल ममता बनर्जी खेलने की कोशिश किया है, इसके ऊपर बार किया है महामहिम ने, और महामहिम याद दिला दिया है उनको आधी बुद्धि कहकर, लेकिन माने वास्तव में ये चतुर्बुद्धि का एक नमूना है किस तरह से एक पीड़िता की मौत के साथ खिलवाड़ करने की और राजनीति करने की कोशिश की है ममता बनर्जी। भावना।
जी प्रसन्नजीत, तो कहीं ना कहीं मुद्दे से भटकने की कहीं ना कहीं कोशिश की जा रही है। इसके अलावा आज की जो बड़ी खबर प्रसन्नजीत वो भी ये भी है कि ED ने कई जगहों पर छापेमारी की और वित्तीय अनियमितताओं से जो घिरा आरजी कर अस्पताल है उसके पूर्व प्रिंसिपल डॉक्टर संदीप घोष और उनके करीबियों पर छापेमारी की है। क्या है इससे जुड़ी ताजा अपडेट? क्या ED अभी भी छापेमारी कर रही है और कितनी जगहों पर छापेमारी कर चुकी है अभी तक?
देखिए, छह जगह पे छापेमारी जारी है। एक तो आ, संदीप घोष के घर पे, वो कोलकाता में है, एकदम सेंट्रल कोलकाता में। इसके अलावा उनका जो करीबी है, जो सप्लायर्स या वेंडर्स कहे जाते हैं, या आ, संदीप घोष का पर्सनल सेक्रेटरी बोल के जो आदमी अपना परिचय देता था साउथ चौबीस परगना में, उसके घर पर, और हावड़ा में कई जगह पर जो सप्लायर उनका ऑफिस और घर पर जिस वेंडर को इस्तेमाल करते हुए इस तरह की फाइनेंशियल करप्शन संदीप घोष ने किए हैं, तो ये सारे जगह पे सुबह से ED का छापेमारी जारी है और ये अभी भी जारी है। ऐसा नहीं है कि खत्म हो गया है, अभी भी जारी है, हो सकता है काफी देर तक चले। और छह जगह पे इस तरह के छापेमारी। देखिए, एक तरफ जो जो ब, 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 क्राइम हुआ है उस क्राइम का तहकीकात जारी है, लेकिन साथ में जिस तरह से इन इन एक एक एक, एक संदीप घोष वहां पे एक राजपाट ऐसे चलाया था जिसमें फाइनेंशियल करप्शन भी जुड़े हुए हैं, जिसका तहकीकात अदालत की तरफ से सीबीआई को दिया गया था। तो इस सीबीआई के साथ ED भी अभी एक्शन मोड में आ गए और ये सारे छापेमारी जारी है। लेकिन एक बात यहाँ पे भावना कह दूं कि ये जो फाइनेंशियल करप्शन की जो बात अदालत की तरफ से सीबीआई को तहकीकात के लिए दिया गया था, इससे चुनौती देते हुए सुप्रीम कोर्ट के सामने दरवाजा खटखटाया तो संदीप घोष ने। हो सकता है कि उसका सुनवाई आज सुप्रीम कोर्ट में हो। भावना।
जी प्रसन्नजीत, इससे जुड़ा एक और मामला ये भी है प्रसन्नजीत कि भाजपा लगातार हमलावर है कि ममता बनर्जी के पास गृह मंत्रालय भी है, ममता बनर्जी के पास स्वास्थ्य मंत्रालय भी है। अगर आरजीकर अस्पताल में ऐसी वित्तीय अनियमितताओं के आरोप लग रहे हैं तो बिना राज्य सरकार के संरक्षण के बगैर तो ये नहीं हो सकता।
नहीं भावना, ये तो यहाँ पे स्टैंडिंग रूल है। आपको पता है, याद मैं दिलाना चाहूंगा, आ, कई दिन पहले, कई साल पहले, शायद एक दो साल पहले ममता बनर्जी ने खुद कही थी कि आप 75% रखिए लेकिन 25% का काम तो कम से कम करिए। ये आपने लोगों के लिए नसीहत दी थी ममता बनर्जी कि आप 25% से संतुष्ट रह जाइए। तो ये जो संदीप घोष है, ये पूरा जो हेल्थ सिस्टम है वहां पे 20% से काम चलता है। मतलब आपका अगर जो आप जो सप्लायर है, आपका अगर बिल लगा है और बिल को पे, पे, पे करने के लिए तैयार हुए हैं ऑफिस, तो आपको 20% पहले से कैश जमा करना पड़ेगा इस संदीप घोष जैसे प्रिंसिपल के पास। तो ये सबको पता है। रास्ते में आप किसी को जाके पूछिए, 20% की खेल सबको पता है और ये 20% कैश से होता है और अभी भी होता है। ऐसा नहीं है कि ये सब कुछ कांड होने के बाद ये बंद हो गया है। तो ये 20% के हिसाब है और 20% के हिसाब कहां कहां तक भेजा जाता है, आ, ये संदीप घोष जैसे प्रिंसिपल या किसी एमएसवीपी के थ्रू, एमएसवीपी मतलब medical super and vice principal, तो ये होता रहता है, ये सबको पता है, ममता को पता है।
जी प्रसन्नजीत,
ये अभी लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश है कि किसी को मालूम नहीं था। भावना।
जी प्रसन्नजीत, इन तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बुलेटिन में अब आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज जल संचय जन भागीदारी पहल के शुभारंभ कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सूरत में आयोजित होने वाले जल संचय जन भागीदारी पहल कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। इस पहल का उद्देश्य सामुदायिक भागीदारी और स्वामित्व पर जोर देते हुए जल संरक्षण करना है और यह समग्र समाज और समग्र सरकार के दृष्टिकोण से संचालित है। इस पहल का लक्ष्य पूरे गुजरात में लगभग 24,800 वर्षा जल संचयन संरचनाओं का निर्माण करना है। साथ ही इसका उद्देश्य जल संरक्षण को राष्ट्रीय प्राथमिकता बनाने के प्रधानमंत्री के संकल्प को भी पूरा करना है। न्यूज टेन में बात कर लेते हैं मौसम की, क्योंकि देश भर में कई राज्यों में हो रही बारिश आफत बनके आई है। उत्तराखंड और पूर्वी राजस्थान में भारी बारिश की संभावना को देखते हुए मौसम विभाग ने आज ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। उत्तराखंड के देहरादून, चमोली और नैनीताल जिलों में तेज वर्षा का अलर्ट जारी किया गया है। वहीं रुद्रप्रयाग, अल्मोड़ा, चंपावत और टिहरी जिलों में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। पूर्वी राजस्थान के कई जिलों में भारी बारिश हो सकती है। वहीं राजस्थान के अठारह जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है।
बात अब गुजरात की कर लेते हैं, क्योंकि गुजरात में भी बीते कई दिनों से बारिश हो रही है और भारी बारिश के चलते जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। मौसम विभाग ने आज के लिए वलसाड, नवसारी, सूरत, भावनगर, अमरेली, साबरकांठा, मेहसाणा, बनासकांठा, पाटन और कच्छ में येलो अलर्ट के साथ साथ अलग अलग स्थानों पर भारी बारिश होने का अनुमान जताया है। और मौसम से जुड़ी और जानकारी आपको दें, वहां केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान आंध्र प्रदेश के बाद आज तेलंगाना का दौरा करेंगे। शिवराज सिंह चौहान तेलंगाना के खम्मम गांव का दौरा करेंगे। खम्मम गांव का क्षेत्र भारी वर्षा के कारण पूरी तरह जलमग्न हो गया है। बाढ़ की वजह से यहां आम जीवन तो अस्त व्यस्त हुआ ही है, साथ ही खराब फसलें खराब होने के कारण किसानों को भी भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। केंद्रीय मंत्री आम जनता और किसानों से भी मुलाकात करेंगे, साथ ही अधिकारियों के साथ नुकसान के आकलन के संबंध में बैठक भी करेंगे। गौरतलब है कि गुरुवार को केंद्रीय मंत्री ने आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में बुडामेरू कैचमेंट और शहर में बाढ़ग्रस्त क्षेत्र जक्कमपुडी, मिल्क फैक्ट्री, कंद्रिका, अजीत सिंह नगर और अंबापुरम का हवाई सर्वेक्षण किया। साथ ही केंद्रीय मंत्री ने भारी बारिश के कारण क्षतिग्रस्त हुए कृष्णा रिवर पर बने प्रकाशम बैरेज डैम और खेतों का निरीक्षण भी किया। इसके अलावा शिवराज सिंह चौहान ने यहां बाढ़ से प्रभावित आम जन और किसानों से मुलाकात की। इस दौरान शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि स्थिति को सामान्य बनाने और पीड़ितों को राहत उपलब्ध कराने के लिए केंद्र और राज्य सरकार दिन रात काम कर रही है। वहीं आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में बारिश और बाढ़ को देखते हुए केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने सार्वजनिक क्षेत्र की बीमा कंपनियों को निर्देश दिया है कि वे प्रभावित लोगों को सहायता प्रदान करें। मंत्रालय ने कहा है कि बीमा कंपनियों को विशेष शिविर आयोजित करके दावों का निपटारा करना चाहिए। मंत्रालय ने बीमा दावों से के निपटान के लिए प्रक्रियाओं को आसान बनाने का भी निर्देश दिया है। बीमा कंपनियों ने से ये कहा गया है कि वे उन नोडल अधिकारियों के नाम और फोन नंबर विज्ञापित करें जिनसे पॉलिसी धारक संपर्क कर सकते हैं। मंत्रालय ने कहा है कि केंद्र सरकार इस आपदा से प्रभावित लोगों की मदद करने और यह सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है कि उन्हें जल्द से जल्द सभी आवश्यक सहायता मिले। तो कहीं ना कहीं वित्त मंत्रालय की ओर से भी मदद सामने आ रही है। बीमा कंपनियों को वित्त मंत्रालय का निर्देश जारी किया गया है और इसके साथ साथ हमने देखा कि केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान भी ने भी आंध्र प्रदेश का दौरा किया, उसके बाद आज तेलंगाना का वे दौरा करने वाले हैं। बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं अब राजधानी दिल्ली की। राजधानी दिल्ली में बारिश के बाद अलग-अलग जगहों पर जल भराव की समस्या देखने को मिली है। बारिश से भले ही मौसम सुहाना जरूर हो गया है, लेकिन इसके बावजूद लोगों को भारी परेशानी उठानी पड़ रही है। दिल्ली के कई इलाकों की बात करें तो नजफगढ़ इलाके में पानी भरा हुआ है, तो वहीं सड़कों पर भी पानी लबालब है। मौसम विभाग ने अगले कुछ घंटों में दिल्ली में हल्की से मध्यम बारिश का अलर्ट जारी किया है।
और अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के बहराइच की, जहां आदमखोर भेड़ियों का प्रकोप अभी भी जारी है और उनको पकड़ने के लिए वन विभाग और प्रशासन की टीमें लगातार प्रयास कर रही हैं। मुख्य वन संरक्षक रेणु सिंह ने बहराइच के हरबख्शपुरवा गांव में चलाए गए भेड़ियों के तलाशी अभियान का जायजा लिया। रेणु सिंह ने कहा कि अब तक चार भेड़ियों को पकड़ा जा चुका है, दो भेड़ियों को पकड़ना अभी भी बाकी है। थर्मल ड्रोन का उपयोग करके इलाकों को ट्रैक करने की कोशिश की जा रही है, जिससे बाकी भेड़ियों को खोजा जा सके।
पूरी कोशिश की जा रही है। उसके लिए हम लोगों ने जो उनका जो अफेक्टेड एरिया था, जहाँ पे वो वो बच्चों को मार रहे थे या वो घायल कर रहे थे, उस एरिया को हम लोगों ने मैप कर लिया और उसको हम लोगों ने तीन सेक्टर्स में डिवाइड कर लिया, सेक्टर वन, टू एंड थ्री, और एक सेक्टर हमने रिजर्व सेक्टर रखा है। और ये जो सेक्टर्स हैं, इनके जो इंचार्ज हैं, दो डीएफओज हैं और एक एसीएफ है। उन्होंने कमांड सेंटर का को बनाया है, जिसमें कि बाहर से जो भी इंफॉर्मेशन है वो आएगी और पुलिस कंट्रोल रूम के साथ भी उसको हम लोगों ने सिनर्जाइज किया, उसके साथ भी हम लोगों ने, ने उसको कनेक्ट किया हुआ है। हम लोग थर्मल ड्रोन से हम लोग ट्रैक करने की कोशिश कर रहे हैं एनिमल्स को। ये वही इलाका है जहाँ पर चार हम लोगों ने जो रेस्क्यू किए थे वुल्व्स के, उसको हम लोगों ने यहीं पे रेस्क्यू किया था। यही वाला इलाका जो काफी सेंसिटिव इलाका है।
और उत्तर प्रदेश से एक और खबर आ रही है। उत्तर प्रदेश के चंदौली जिले के दाऊदपुर दाखी गांव में एक जंगली जानवर ने सो रहे छह ग्रामीणों पर हमला कर दिया। सभी घायलों को चकिया संयुक्त जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अस्पताल के मुख्य चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर अशोक कुमार ने बताया कि अस्पताल में भर्ती घायलों का इलाज किया जा रहा है और सभी अब खतरे से बाहर हैं। वन विभाग की टीम के अधिकारी रामचरित्र सिंह ने भी घटनास्थल का दौरा किया है और बताया है कि गाँव में जाल और पिंजरे लगाए जा रहे हैं ताकि जानवर को पकड़ा जा सके।
और दाऊदपुर, उसही और डकही, ये तीन गांव के मरीज आए हैं जिनको एनिमल बाइट के रूप में डायग्नोस हुआ है और उनका प्राइमरी ट्रीटमेंट कर दिया गया है। सारे चार मरीज भर्ती हैं और एक मरीज जो है उनको सर पे काटा हुआ है, बाकी लोगों को जो है काटा हुआ उसका प्राइमरी ट्रीटमेंट हो गया है।
दाऊदपुर में पांच लोगों को जंगली जानवर द्वारा घायल किया गया, जिसकी शिनाख्त के लिए टीम गठित हुई है। गठित करके वहां जाल और पिंजरा लगा दिया जाएगा और टीम रन करेगी। हॉस्पिटल गए थे, वहां पांच लोगों को देखे हैं, वहां बयान लिए हैं और इसके लिए सरकार को लिखित सूचना भेज दिया जाएगा।
यूपी से एक और खबर। यूपी के सुल्तानपुर में डकैती के आरोपी मंगेश यादव के इनकाउंटर में मौत को लेकर सियासत अब गर्मा गई है। समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने आरोप लगाया है कि मंगेश को उसकी जाति देखकर मारा गया है। उन्होंने इस इनकाउंटर को फर्जी बताया। सपा इस मुद्दे को पूरे जोर शोर से उठा रही है। वहीं आज सपा नेता और यूपी विधानसभा परिषद में नेता प्रतिपक्ष लाल बिहारी यादव पीड़ित परिवार से मुलाकात करेंगे। लाल बिहारी यादव आज जौनपुर के थाना बक्सा तहसील स्थित गाँव अगरोरा पहुंचेंगे और मंगेश यादव के परिजनों से मुलाकात करेंगे।
सपा ने इस इनकाउंटर में शामिल पुलिस वालों पर भी कार्रवाई की मांग की है। दरअसल आपको बता दें कि मंगेश यादव पिछले दिनों 28 अगस्त को सुल्तानपुर में एक ज्वेलर की दुकान पर हुई डेढ़ करोड़ की डकैती की वारदात में शामिल था, जिसके बाद से पुलिस उसकी तलाश कर रही थी। इससे पहले सोमवार को पुलिस ने इनकाउंटर में तीन आरोपियों को पकड़ा था। तीनों के पैर में गोली मारी थी। बुधवार देर रात पुलिस को मंगेश यादव की लोकेशन सुल्तानपुर के कोतवाली देहात के मिसिरपुर पुरैना के पास मिली। पुलिस का दावा है कि घेराबंदी के दौरान मंगेश यादव ने फायरिंग की, जिसके बाद जवाबी कार्रवाई में मंगेश बुरी तरह घायल हो गया। उसे सुल्तानपुर मेडिकल कॉलेज ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। मंगेश पर एक लाख का इनाम था और उस पर लूट डकैती के कई मुकदमे दर्ज थे। वहीं सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने पुलिस के इस एनकाउंटर को नकली बताया था। उन्होंने कहा कि जब गिरोह के मुखिया को पकड़ लिया गया था तो फिर लूट की बरामदगी की जा सकती थी। और अब खबर माता वैष्णो देवी से आ रही है। मां वैष्णो देवी की यात्रा को लेकर श्रद्धालुओं का उत्साह निरंतर बना हुआ है। यात्रा को सुगम बनाने के लिए श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड की तरफ से पेयजल, खाने और स्वास्थ्य सेवाओं को सुनिश्चित किया गया है। माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड के सीईओ अंशुल गर्ग से बात की हमारे संवाददाता धीरज कुमार ने।
साल 2019 में जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 के निरस्त होने के बाद श्री माता वैष्णो देवी मंदिर में श्रद्धालुओं की संख्या में काफी इजाफा हुआ है और इस वक्त हमें बताने के लिए श्री माता वैष्णो देवी मंदिर जो श्राइन बोर्ड के अध्यक्ष अंशुल गर्ग जी मौजूद हैं, जिनसे हम बात करते हैं। सर, घाटी में एक जो अमन का माहौल तो हुआ है साल वो 2019 के बाद, तो अगर हम श्रद्धालुओं की संख्या की बात करें श्री माता वैष्णो देवी मंदिर में कितना इजाफा देखते हैं? पहले कितने लोग आते थे, अब कितने लोग आ रहे हैं?
देखिए, यात्रा संख्या में अगर मैं पिछले तीन साल की बात करूं तो डेटा जो यात्रा संख्या में निरंतर वृद्धि हो रही है और सन 2022 में तो तकरीबन इक्यावन लाख यात्री जो हैं माता वैष्णो देवी के दर्शनों के लिए आए थे और जो सन 2023 का डेटा है उसके अंदर वो संख्या जो बढ़ करके पचानवे लाख हुई थी। और ये जो डेटा है पिछले 2022 और 23 का, ये तकरीबन 10 साल के बाद ऐसी फिगर्स जो हैं हमें देखने को मिली हैं।
सर, एक सवाल बार बार ये उठता है कि श्राइन बोर्ड की क्या भूमिका है, क्योंकि जो एक लास्ट अंतिम पायदान का यूजर है वो जानना चाहता है कि हम वहां पहुंचेंगे माता वैष्णो देवी की यात्रा के लिए, तो बोर्ड हमें किस तरीके की सुविधा देगा?
देखिए, बोर्ड का प्रयास है कि पंजीकरण से लेकर जो यात्रा रजिस्ट्रेशन हम जिसको कहते हैं वहां से लेकर के जब उसकी यात्री यात्रा प्रारंभ होती है और पूरे यात्रा मार्ग पर, क्योंकि तकरीबन 14 किलोमीटर लंबा यात्रा मार्ग है कटरा से लेकर भवन तक का, सारी सुविधाएं, चाहे वो खाने की सुविधा हो, रहने की सुविधा हो, वॉशरूम्स की सुविधा हो, स्वच्छ पेयजल की सुविधा हो, मुफ्त लंगर की सुविधा हो, प्रसाद की सुविधाएं हो, आरती में सम्मिलित होना हो, डॉर्मेट्रीज में रुकने की व्यवस्था हो, तो सारी सुविधाओं को एक पैकेज में या एक तरीके, एक प्लेटफॉर्म पे देने के लिए बोर्ड निरंतर काम कर रहा है।
मार्ग में कहीं दुविधा आती है, कहीं भूस्खलन की बात हो जाती है, यात्री फंस जाते हैं, ऐसी स्थिति में या कभी ऐसा होता है कि डर का माहौल होता है, ऐसी स्थिति में जो आम जो लोग हैं आपसे कैसे संपर्क करें?
एक तो थ्री टायर सिक्योरिटी ग्रिड जो है श्राइन के आसपास मौजूद है, जिसके अंदर सीआरपीएफ की, पुलिस की, आर्मी की मौजूदगी है और बोर्ड की भी अपनी एक सिक्योरिटी विंग है जो काम कर रही है ताकि लोगों को किसी प्रकार की कठिनाई या परेशानी का सामना ना करना पड़े। उसके अलावा हमारा एक 24 फोर आवर कॉल सेंटर काम करता है जिसके नंबर जगह जगह पर डिस्प्लेड हैं, जिसपे कोई भी यात्री किसी भी समय संपर्क कर सकते हैं, चाहे वो जानकारी लेने की बात हो, चाहे वो किसी मदद की बात हो।
तो ये थे हमारे साथ श्री माता वैष्णो देवी मंदिर श्राइन बोर्ड के सीईओ अंशुल गर्ग, जिन्होंने बताया कि जो बोर्ड है वो किस तरीके से यात्रियों की सुविधा, उनकी सुरक्षा या उनके ख्याल के लिए प्रतिबद्ध है। कैमरामैन राधे कृष्णा के साथ Dheeraj Kumar, DD news, Katra.
News at ten में वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, जल्द हाजिर होते हैं।
जल्दी टिफिन पैक करो। राजू, मोबाइल छोड़ो।
अरे दीदी वो बैंक का नंबर चाहिए, रिफंड ही नहीं आया है। मिल गया। <laughs> अब भी कॉल करता हूँ दीदी।
है? बिना नंबर जांचे।
हाँ।
अक्सर जालसाज बैंक की नकली वेबसाइट और फर्जी नंबर से पैसों की धोखाधड़ी करते हैं।
तो फिर सही नंबर?
बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट या तो कार्ड पर।
<laughs> आपने तो बचा लिया दीदी।
<laughs> काम से नहीं।
हाँ।
आरबीआई कहता है।
सही वित्तीय बर्ताव करे आपका बचाव।
बात जब पीढ़ियों के लिए बनने वाले घर की हो तो जिम्मेदारी बड़ी हो जाती है। गैलेंट समझता है ये जिम्मेदारी। अब डबल एम रिब्स के साथ गैलेंट एडवांस टीएमटी रीबार, निर्माण का रियल हीरो।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत। बुलेटिन को आगे बढ़ाते हैं। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने छत्तीसगढ़ को बड़ी सौगात दी है। विधानसभा चुनाव के दौरान प्रधानमंत्री आवास योजना का मुद्दा सुर्खियों में था। इस पर बीजेपी ने मोदी की गारंटी दी थी। अब यह गारंटी पूरी हो गई है। देखिए छत्तीसगढ़ से हमारे संवाददाता सोमेश पटेल की है खास रिपोर्ट।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने छत्तीसगढ़ को बड़ी सौगात दी है। छत्तीसगढ़ को प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत आठ लाख छियालीस हजार नौ सौ इकतीस आवासों की स्वीकृति मिली है।
छत्तीसगढ़ की भाजपा सरकार प्रदेश के लोगों को केंद्र सरकार की विभिन्न योजनाओं का लाभ सुनिश्चित करने के लिए लगातार काम कर रही है। इसी कड़ी में छत्तीसगढ़ को प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत आठ लाख छियालीस हजार नौ सौ इकतीस आवासों की मंजूरी मिली है। इस योजना के अंतर्गत एसईसीसी 2011 के डाटा के आधार पर बनाए गए स्थायी प्रतीक्षा सूची के शेष छह लाख निन्यानवे हजार तीन सौ इकतीस परिवारों तथा आवास प्लस सूची के एक लाख सैंतालीस हजार छह सौ परिवारों के लिए आवास शामिल हैं। इस मौके पर राज्य के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने बड़ी संख्या में आवास की स्वीकृति के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हार्दिक आभार व्यक्त किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत ये स्वीकृति छत्तीसगढ़ के ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों के जीवन स्तर को सुधारने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी।
आठ लाख छियालीस हजार नौ सौ इकतीस प्रधानमंत्री आवास की स्वीकृति भारत सरकार से मिली है और इसके लिए पूरे छत्तीसगढ़ के तरफ से, छत्तीसगढ़ के तीन करोड़ जनता के तरफ से और विशेषकर प्रधानमंत्री आवास से जो लाभान्वित होंगे सबके तरफ से हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को बहुत बहुत उनको धन्यवाद करते हैं।
मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने कहा कि नियत नेल्लनार योजना के तहत नक्सल प्रभावित जिलों में कई विकास योजनाओं की शुरुआत हमारी सरकार कर रही है। उन्होंने कहा कि इस योजना के तहत नक्सल क्षेत्रों के गांवों के लिए लगभग दस हजार आवास योजना की स्वीकृति मिलने की संभावना है।
तत्कालीन सरकार राज्यांश जो 40 परसेंट का रहता है वो इसीलिए जमा नहीं की कि योजना में प्रधानमंत्री शब्द जुड़ा था और कहीं न कहीं इसका श्रेय भारतीय जनता पार्टी की सरकार को और नरेंद्र मोदी जी को चला जाता, इसलिए 18 लाख गरीब लोगों का हक छीना गया।
गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ में भाजपा की सरकार को आठ महीने पूरे हो चुके हैं। प्रदेश सरकार ने इस दौरान किसानों, महिलाओं और युवाओं के लिए ऐतिहासिक फैसले लिए हैं। साथ ही डबल इंजन की सरकार प्रदेश में तेज गति से विकास पर भी जोर दे रही है।
प्रदेश में गरीबों और जरूरतमंद को पक्का घर दिलाने के उद्देश्य से मोदी सरकार द्वारा दी गई यह स्वीकृति ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को कच्चे मकान से जल्दी छुटकारा दिलाएगी और जरूरतमंद के सिर पर पक्का छत होगा। Somesh Patel, DD news, Chhattisgarh.
Jammu Kashmir में अनुच्छेद 370 के निरस्त होने और स्मार्ट सिटी मिशन से केंद्र शासित प्रदेश के दो शहर जम्मू और श्रीनगर में विकास की कितनी लकीरें खिंची गई हैं। भारतीय जनता पार्टी ने स्मार्ट सिटी मिशन को विकास कहा तो विपक्ष ने उसे सिरे से नकार दिया। क्या है जमीनी हकीकत, देखते हैं जम्मू से हमारे संवाददाता धीरज कुमार की एक खास रिपोर्ट।
त्वरित निराकरण के उद्देश्य के साथ चलाए।
जम्मू में आईसीसीसी साबरमती नदी की तर्ज पर रिवर फ्रंट का निर्माण कार्य, पैदल यात्रियों के लिए 31 किलोमीटर फुटपाथ का निर्माण, रणवीर कैनाल पर 2 किलोमीटर का ग्रीन वॉकवे, रघुनाथ मंदिर के बाजार और आसपास की सड़कों का सौंदर्यीकरण, शहर में बुनियादी ढांचों का विकास, शहर के 24 प्रमुख मार्गों पर 100 ई बसों का चलना, ये सभी जम्मू की आधुनिकता को बयां कर रहे हैं, जिसका श्रेय स्मार्ट सिटी मिशन को बताया जा रहा है। आंकड़ों पर गौर करें तो अकेले जम्मू शहर में स्मार्ट सिटी मिशन से 127 और श्रीनगर में 132 योजनाएँ चलाई गईं। वर्तमान में जम्मू में एक करोड़ रुपए की लागत की 10 परियोजनाओं और श्रीनगर में 446 करोड़ रुपए की लागत से 32 परियोजनाओं पर काम जारी है।
तवी रिवर जम्मू सिटी के बीच में से गुजरती है, शहर को दो भाग में बांटती है। इस नदी के किनारों पे पहले जहाँ कूड़ा और वेस्ट डंप किया जाता था, उस पूरे एरिया को बायो रेमीडिएट किया गया, यानी कि उसका पूरा वेस्ट वहाँ से हटाया गया।
बाद में उस जगह पे कभी आगे फ्लड्स ना आए, उस जगह का जो रिवर एम्बैंकमेंट है उसको प्रोटेक्ट किया गया और अलग अलग नाले जो उस जगह पे कूड़ा लेके जाते थे, सीवरेज लेके जाते थे, उन सभी नालों को बाईपास करते हुए वो सारा पानी सीवरेज का पाइप्स के थ्रू डाइवर्ट किया गया।
भाजपा के मुताबिक जम्मू कश्मीर में स्मार्ट सिटी मिशन ने विकास की बयार बहाई है। खासकर 2019 में अनुच्छेद 370 के निरस्त होने के बाद प्रदेश में स्मार्ट सिटी मिशन से सुंदर सड़कें और बाजार बने हैं। इसके अलावा साबरमती की तर्ज पर रावी नदी पर रिवर फ्रंट आर्टिफिशियल झील का निर्माण हो रहा है, जिससे पर्यटन बढ़ेगा और रोजगार की संभावनाएं भी बढ़ेंगी।
नरेंद्र भाई मोदी जी की सरकार बनी 2014 में, उसके बाद बड़ा परिवर्तन आया और विशेष तौर पर 2019 के बाद जब से धारा 370 हटी है तो हर जगह बड़े बड़े प्रोजेक्ट जो हैं वो चल रहे हैं, विकास के कार्य चल रहे हैं और बॉर्डर भी शांत है। जम्मू अगर शहर की ही बात करें तो जम्मू शहर को सुंदर बनाने के लिए स्मार्ट सिटी के माध्यम से भी बहुत बड़े प्रोजेक्ट जो हैं वो चल रहे हैं।
वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस स्मार्ट सिटी मिशन को सिरे से नकारती है। कांग्रेस नेताओं के मुताबिक रिवर फ्रंट के निर्माण जैसी योजनाएं मनमोहन सिंह की सरकार में आईं। वहीं स्मार्ट सिटी मिशन ने लोगों को विकास के नाम पर गुमराह किया है।
शहर तो कंजेस्टेड हो गया है, ये ऑलरेडी कंजेस्टेड सिटी था, ओल्ड सिटी था, और बाकी जो था ये स्मार्ट सिटी का ऐसा प्रोजेक्ट आया कि अब तो पैदल चलना मुश्किल हो गया। और अब देखिए, आप तो जम्मू शहर में हैं, थोड़ा घूम के देखिए कि आपको पता लगेगा कि जो सड़कें चौड़ी थी अब उनको इन्होंने तंग कर दिया। पैसे के यूटिलाइजेशन, पैसा खर्च जरूर हुआ होगा, लेकिन उसका फायदा लोगों को नुकसान हुआ है, फायदा ठेकेदारों को और अफसरों को हुआ होगा।
जम्मू के बहुविधानसभा के पीडीपी उम्मीदवार Virendra Singh Sonu smart city mission को बीजेपी के नेताओं का निजी विकास मानते हैं। जहां पैसे की लूट हुई है, उनके नेताओं को मोटी कमाई हुई है।
यहाँ स्मार्ट सिटी के नाम पे ठगी की गई है। स्मार्ट सिटी बनने के बाद पहली बारिश हुई है, पानी नाले में कम और लोगों के घरों में ज्यादा है।
जम्मू में आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है, लेकिन पूरा सच तो जनता ही जानती है कि स्मार्ट सिटी मिशन से उनके जीवन में कितना बदलाव आया है।
जम्मू कश्मीर में 10 साल के बाद विधानसभा चुनाव हो रहे हैं तो मुद्दा यहाँ का विकास भी है और अगर विकास में हम स्मार्ट सिटीज मिशन को शामिल करते हैं तो यहाँ के 127 प्रोजेक्ट, अकेले जम्मू के 127 प्रोजेक्ट नजीर बनकर सामने आते हैं। और इन प्रोजेक्ट में चाहे तावी नदी पर बना रिवर फ्रंट हो या ये जो वॉकवे कैनाल हो, इसका निर्माण शामिल है। कैमरामैन राधे कृष्णा के साथ धीरज कुमार, DD News, जम्मू।
मध्य प्रदेश सरकार ने दो चरणों में राजस्व महाअभियान चलाकर सालों से लंबित 80 लाख राजस्व मामलों को युद्ध स्तर का निराकरण करने का काम किया है। सीएम मोहन यादव ने कहा है कि बाकी बचे लंबित मामलों के निपटान के लिए आने वाले दिनों में जल्द ही राजस्व महाअभियान 3.0 शुरू किया जाएगा।
मध्य प्रदेश में डॉक्टर मोहन यादव की सरकार में नागरिकों की सुविधा के लिए प्रांत व्यापी चलाए गए राजस्व महाअभियान के दो चरण कारगर सिद्ध हुए हैं। जमीन संबंधी मामलों के त्वरित निराकरण के उद्देश्य के साथ चलाए गए राजस्व महाअभियानों में 80 लाख राजस्व प्रकरणों का निराकरण किया गया है। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि आधुनिक तकनीक का उपयोग कर रजिस्ट्री के साथ ही नामांतरण करने का काम देश में सबसे पहले मध्य प्रदेश ने शुरू किया है। गौरतलब है कि राजस्व महाअभियान का पहला चरण 15 जनवरी से 15 मार्च तक चला। इस दौरान 30 लाख से ज्यादा राजस्व प्रकरणों का निराकरण हुआ। वहीं दूसरा चरण 18 जुलाई से 31 अगस्त तक संचालित हुआ। राजस्व महाअभियान 2.0 में नामांतरण, बंटवारा, अभिलेख, दुरुस्ती और नक्शा तरमीम के उनचास लाख पंद्रह हजार तीन सौ ग्यारह मामलों का निपटारा किया गया। इतना ही नहीं, 88 लाख से अधिक ई केवाईसी भी राज्य में इस अभियान के दौरान पूरी की जा चुकी हैं। हाल में पूरे हुए राजस्व महाअभियान 2.0 में नामांतरण के लंबित दो लाख इकहत्तर हजार छह सौ छब्बीस मामले, बंटवारे के सत्ताईस हजार नौ सौ तिरासी मामले, अभिलेख दुरुस्ती के छब्बीस हजार सात सौ चौरासी मामले और नक्शा तरमीम के पैंतालीस लाख अट्ठासी हजार नौ सौ अठारह लंबित मामलों को निपटाया गया।
हमने एक अभियान चलाया था पहले, जिसमें लगभग 30 लाख का पहले लोगों के नामांतरण बंटवारे के प्रकरण कंप्लीट हुए। दूसरे चरण में ये 20-31 अगस्त तक लगभग राजस्व अभियान टू के माध्यम से नामांतरण के दो लाख इकहत्तर हजार छः सौ छब्बीस, बंटवारा के सत्ताईस हजार, अभिलेख दुरुस्तीकरण के छब्बीस हजार सात सौ चौरासी, नक्शा तरतीम के पैंतालीस लाख अट्ठासी हजार नौ सौ अट्ठारह, लगभग पचास लाख के आसपास के प्रकरणों का निराकरण मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा पूरे प्रदेश में किया गया है।
मुख्यमंत्री के मुताबिक किसानों के कई मामले लंबे समय से लंबित थे, लिहाजा इस अभियान के जरिए इसे समाप्त करने का प्रयास किया गया है। उन्होंने बताया कि आगामी दिनों में राजस्व महाअभियान 3.0 की भी शुरुआत होगी।
कोशिश कर रहे हैं कि जितनी जल्दी हो सके जनता के इनसे सारे कामों में सरकार अपनी प्रभावी भूमिका निभाए। इसके बाद भी अभियान थ्री चालू होगा, जिसमें बाकी कोई बच्चे होंगे तो उनको भी लाभ दिलाया जाए।
गौरतलब है कि राज्य के 36 जिले ऐसे हैं जहां लंबित नामांतरण प्रकरणों का 100 फीसदी निराकरण किया गया है। शेष जिलों में निन्यानवे फीसदी से अधिक प्रकरणों का निराकरण किया गया है। इस प्रकार कुल निन्यानवे दशमलव नौ आठ फीसदी लंबित नामांतरण प्रकरणों का निराकरण राजस्व महाअभियान 2.0 में किया गया है। इसके अलावा अभिलेख दुरुस्ती लंबित प्रकरणों का भी शत प्रतिशत निराकरण सभी जिलों में हो गया है।
मध्य प्रदेश में राजस्व मामलों के निपटारे के लिए ऑनलाइन प्रक्रिया है। सभी कामों के लिए निश्चित समय अवधि तय है। फिर भी अगर काम जनता के समय सीमा में पूरे नहीं होते हैं तो गुस्सा भी जायज़ है। लिहाजा राज्य की सरकार सुशासन बना रहे, इसके लिए सबसे पहले लंबित मामलों को महाअभियान के जरिए निपटान कर रही है, ताकि नए मामले जब आए तो उनका समय सीमा में निपटारा हो सके। कैमरामैन गौरव निर्गुड़कर के साथ आदित्य श्रीवास्तव, DD News, भोपाल।
नई दिल्ली स्थित राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय 23 अगस्त से 9 सितंबर 2024 के बीच हीरक जयंती नाट्य समारोह आयोजित कर रहा है। यह समारोह एनएसडी रंगमंडल की स्थापना के 60 वर्ष पूरे होने के अवसर पर किया जा रहा है। समारोह में 9 अलग-अलग नाटकों की कुल 22 प्रस्तुतियां होनी हैं, जिसमें बाबूजी, अभिज्ञान शाकुंतलम, अंधा युग का मंचन शामिल है।
राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय अपने रंगमंडल की स्थापना का 60 वर्ष बड़ी धूमधाम से मना रहा है। इसी श्रृंखला में राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय ने कालिदास की अमर कृति अभिज्ञान शकुंतलम का अद्भुत मंचन प्रस्तुत किया। इस नाटक का मंचन एनएसडी के अभिमंच में हुआ, जो दर्शकों से खचाखच भरा था। अभिज्ञान शकुंतलम को देखने अलग-अलग उम्र के लोग आए थे।
अभिज्ञान शाकुंतलम जो है एक भारत के लिए एक बहुत कालिदास का लिखा हुआ नाटक है। ये भारतीय संस्कृति का एक बहुत उच्च उदाहरण है।
अभिज्ञान शकुंतलम मतलब हमारे ऐसे हिस्ट्री से जुड़ा हुआ प्ले है और काफ़ी इंटरेस्टिंग प्ले है, सो इसलिए हम आए हैं यहाँ पे इसको देखने के लिए अपने फ्रेंड्स के साथ।
नाटक के निर्देशन का श्रेय जानी मानी निर्देशक विदुषी रीता गांगुली को जाता है, जिन्होंने इस शास्त्रीय कृति को समकालीन दृष्टिकोण से प्रस्तुत किया। अभिनय, संगीत, वेशभूषा और सेट डिजाइन सभी पहलुओं में उत्कृष्टता का प्रदर्शन किया। रंगमंडल के अध्यक्ष राजेश सिंह ने 60 वर्ष पूरे होने को एक बड़ी उपलब्धि के रूप में बताया। उन्होंने अभिज्ञान शकुंतलम के मंचन को लेकर लोगों के उत्साह को सराहा।
रंगमंडल जो 1964 में शुरू हुआ चार कलाकारों के साथ, आज वो अपने 60 साल के सफ़र को पूरा कर रहा है और सिर्फ देश ही नहीं विदेश में भी अपने कीर्तिमान स्थापित किया है और अपनी दिन प्रतिदिन गुणवत्ता को बरकरार रखा है और बढ़ाया जा रहा है। तो जाहिर सी बात है, ये सिर्फ मेरे लिए ही नहीं, सभी रंगकर्मियों के लिए, सभी देशवासियों के लिए गर्व की बात है।
नाटक भारतीय रंगमंच की समृद्धि और विरासत का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। एनएसडी ने इस नाटक के माध्यम से दर्शकों को भारतीय संस्कृति और साहित्य से परिचित कराया है। अन्य नाटक एनएसडी के रंगशाला में कुछ और दिनों तक प्रदर्शित किए जाएँगे, जिसमें ऐतिहासिक ताजमहल का टेंडर शामिल है।
अभिज्ञान शाकुंतलम में एक प्रसंग आता है जहां कहा जाता है कि मिलने का जो सुख होता है उससे ज़्यादा बड़ा बिछड़ने का दुख होता है। आज हम मौजूद हैं राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय दिल्ली परिसर में। यहाँ पर अभिज्ञान शाकुंतलम का एक शानदार मंचन हुआ है। यह समारोह हीरक जयंती के अवसर पर मनाया जा रहा है। रंगमंडल के 60 वर्ष पूरे हो चुके हैं। कैमरा पर्सन विनोद ओझा के साथ मैं रोहित, DD News, दिल्ली।
महिलाओं और बच्चों के पोषण स्तर में सुधार लाने के उद्देश्य से देश भर की अलग अलग जगहों पर राष्ट्रीय पोषण सप्ताह मनाया जा रहा है। इसी कड़ी में उत्तराखंड के बागेश्वर में पोषण माह कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस दौरान छह साल तक के बच्चों के वजन और उनकी लंबाई की जांच की गई। साथ ही विभाग के अधिकारियों ने बच्चों के पोषण को लेकर बेहतर खान पान की जानकारियां भी साझा की।
एक सितंबर से राष्ट्रीय पोषण माह मनाया जा रहा है। इस दौरान महिलाओं और बच्चों के स्वास्थ्य पर विशेष तौर पर ध्यान दिया जा रहा है। राष्ट्रीय पोषण माह अभियान के अंतर्गत उत्तराखंड की बागेश्वर में जगह-जगह पोषण माह कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। कार्यक्रम के तहत बाल विकास विभाग ने आंगनबाड़ी केंद्र में जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया। इस दौरान लाभार्थी महिलाओं को पोषण की जरूरत और उसकी महत्ता को लेकर जानकारी दी गई।
पोषण माह में जो है इस वक्त इस बार जो हमारे एक विशेष जो हमारी थीम है वो है सुपोषित किशोरी और सशक्त नारी। तो हम विशेष तौर पे पोषण के विषय में, स्वास्थ्य के बारे में जानकारियाँ तो दे ही रहे हैं, उसके अलावा किशोरी वर्ग जो है उसको हम विशेष रूप से इस बार जो है योजना के तहत जो इस माह हम लोग विशेष रूप से उनको जो है स्वास्थ्य और पोषण के बारे में जानकारी देंगे।
कार्यक्रम के माध्यम से बागेश्वर जिले के दूरस्थ क्षेत्रों में महिलाओं और ग्रामीणों को राष्ट्रीय पोषण माह के उद्देश्यों के प्रति भी जागरूक किया जा रहा है। वहीं इस दौरान विभिन्न विभागीय योजनाओं की जानकारियां भी दी जा रही हैं, जिसमें अच्छे पोषण की जानकारी के साथ-साथ क्या खाना चाहिए और क्या नहीं, इसकी जानकारी भी शामिल है। इसके साथ ही छह साल तक के बच्चों के वजन और उनकी लंबाई की भी जांच की जा रही है।
हमें गर्भावस्था के दौरान विभाग द्वारा विभिन्न प्रकार की जानकारियाँ दी जाती हैं, जिसमें ये महालक्ष्मी किट के बारे में बताया जाता है और टीएचआर मिलता है और जिसमें खजूर मिलता है और ये बच्चे के प्रसव के बाद जो बच, जच्चा बच्चा दोनों की जाँच कराई जाती है और उसके स्वास्थ्य संबंधी जानकारियाँ दी जाती हैं। स्थानीय फलों सब्जियों का सेवन करने के लिए उसकी जानकारी दी जाती है विभाग विभागों के द्वारा।
लाभार्थियों का कहना है कि विभाग की योजनाओं से उन्हें काफी लाभ हुआ है। साथ ही बच्चों का वजन नापने के साथ उनके लिए भी काफी कुछ जानकारियां विभाग द्वारा दी गई हैं।
इसमें अनेक प्रकार की हमें जानकारियाँ दी जाती है।
और क्या कहते हैं, तीन महीने में हमें राशन भी मिलता है और बच्चों के बच्चों के लिए टीकाकरण के लिए सुविधा भी है। हर महीने यहाँ वज़न भी नापा जाता है।
पोषण माह अभियान के तहत महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के जरिए सितंबर के महीने में कुपोषित बच्चों एवं महिलाओं को ये बताने का प्रयास किया जाता है कि किस तरह का खान पान करें ताकि किसी भी तरह की बीमारी से दूर रहा जा सके। Bureau report, DD news.
प्याज की बढ़ती कीमतों को नियंत्रण में करने के लिए और उपभोक्ताओं को राहत देने के लिए केंद्र सरकार ने बफर स्टॉक से सस्ती दरों पर उपलब्ध करवाने की एक बड़ी पहल की है। नाफेड और एनसीसीएफ के माध्यम से दिल्ली एनसीआर में प्याज पैंतीस रुपए किलो बेचा जा रहा है, जबकि खुदरा बाजार में इसकी कीमतें साठ से सत्तर रुपए प्रति किलो तक है।
देश के कई इलाकों में भारी बारिश के चलते प्याज की कीमतों में उछाल देखने को मिल रहा है। खुदरा बाजार में प्याज की कीमतें सत्तर रुपए प्रति किलो तक हैं। आम लोगों को राहत देने और प्याज की कीमतों को नियंत्रण में रखने के उद्देश्य से केंद्र सरकार ने सस्ती दरों पर प्याज उपलब्ध करवाने का फैसला किया है। दिल्ली एनसीआर में नेफेड और एनसीसीएफ पैंतीस रुपए प्रति किलो की दर से प्याज बेचेगा। केंद्रीय खाद्य एवं उपभोक्ता मामलों के मंत्री प्रहलाद जोशी ने करीब 40 मोबाइल वैन को हरी झंडी दिखाकर इसकी शुरुआत की।
ऑनियन का प्राइस, प्याज का प्राइस जो है वो 65 यू 70 ऐसे चल रहा है। इसीलिए हमने आज से एनसीसीएफ और नाफेड के द्वारा ये रिटेल ऑनियन रिटेल सेल का हम फ्लैग ऑफ किया है। ये तो शुरुआत में ये दिल्ली और मुंबई में होगा। आज से जो होता है ये दिल्ली और मुंबई में होगा। That will be thirty five rupees per KG and in second phase there Calcutta, Ahmedabad, Guwahati, Raipur, Bhubaneswar ऐसे कुछ प्रमुख शहरों में होगा।
सस्ती दरों पर प्याज बेचने के लिए एनसीसीएफ ने पूरी तैयारी कर ली है और इनकी मोबाइल गाड़ियाँ दिल्ली और एनसीआर के अलग-अलग इलाकों में जाकर लोगों को सस्ती प्याज बेच रही हैं। केंद्र सरकार के इस फैसले से आम लोगों ने खुशी जाहिर की है।
बाहर तो साठ सत्तर रुपए किलो प्याज मिल रही है, बाहर से तो आधे रेट में तो कुछ तो कम मिला है यहाँ पे। तो कुछ तो ये है कि कुछ तो वो हुआ है कि मतलब दस पंद्रह रुपए कम तो हुआ ही है यहाँ पे। तो बहुत थोड़ा फर्क पड़ा है सर यहाँ से, इसलिए हम लोग लाइन से ले रहे हैं।
ये भारत सरकार की तरफ से एक बहुत अच्छा सकारात्मक कदम है और हमें और नेफेड जैसे एजेंसीज़ को वो रिक्रूट कर मतलब हायर करते हैं इस काम के लिए और हमें काम दिया जाता है कि जैसे महँगाई बढ़े उसको नियंत्रण में लेके आया जा सके।
सस्ती दरों पर प्याज बेचने की शुरुआत फिलहाल दिल्ली एनसीआर और मुंबई से हुई है, लेकिन आने वाले दिनों में इसे देश भर में लागू किया जाएगा। Anuj Yadav, DD news, Delhi.
और आइए अब अंतर्राष्ट्रीय खबरों का रुख कर लेते हैं। एंड्री साइबिहा को यूक्रेन का नया विदेश मंत्री नियुक्त किया गया है। साइबिहा ने यूक्रेन की संसद में 315 सांसदों में से दो सौ अट्ठावन सांसदों का समर्थन हासिल किया है। इससे पहले संसद में पूर्व विदेश मंत्री दिमित्रो कुलेबा को बर्खास्त करने के लिए मतदान किया गया। उनचास वर्षीय एंड्री साइबिहा इससे पहले राष्ट्रपति कार्यालय में उप प्रमुख के रूप में कार्य कर चुके हैं। अप्रैल में पूर्व विदेश मंत्री दिमित्रो कुलेबा के उप प्रमुख भी रहे हैं वो, और यूक्रेन ने रूस के साथ युद्ध के अहम मोड़ पर यह फेरबदल किया है। खेल की खबरों में पेरिस में जारी पैरालंपिक गेम्स में खेलों के नवे दिन भारत के कई खिलाड़ी मेडल के लिए चुनौती पेश करेंगे। इससे पहले भारत आठवें दिन तक 25 मेडल अपने नाम कर चुका है। भारत के खाते में अब तक 5 गोल्ड, 9 सिल्वर और 13 ब्रॉन्ज मेडल शामिल हैं। 6 सितंबर को उसकी कोशिश होगी, यानी कि आज कोशिश होगी कि वह इस संख्या को आगे बढ़ाए। एथलेटिक्स में सबसे ज्यादा पदक जीतने वाले भारतीय दल इस स्पर्धा में आज भी पदक जीतने के इरादे से उतरेंगे। महिलाओं की 200 मीटर रेस में भारत की सिमरन पहले राउंड में उतरेंगी। सिमरन के 100 मीटर टी वन में चौथा स्थान उन्होंने हासिल किया था। वहीं पुरुषों के जैवलिन में एफ फिफ्टी फोर वर्ग में दीपेश कुमार मैदान पर दिखाई देंगे। कायरिंग के भी हीट्स राउंड होंगे और जिसमें यश कुमार और प्राची यादव एक्शन में नजर आएंगे। भारत के जैवलिन थ्रोअर दीपेश कुमार भी मेडल पर दाव लगाएंगे। वहीं 400 मीटर में दिलीप गवित नजर आएंगे। पुरुषों के हाई जंप और महिला जैवलिन थ्रो में भी भारतीय खिलाड़ी दावेदारी पेश करेंगे। दिन के आखिर में पुरुष शॉटपुट में भारत के दो खिलाड़ी सुमन राणा और होकटू होटल हिस्सा लेंगे। पावर लिफ्टिंग में महिला अप टू सड़सठ किलोग्राम फाइनल में कस्तूरी राजामणि हिस्सा लेंगे। इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए DD News. मुझे दीजिए अनुमति। नमस्कार।